So hey guys, welcome back to channel. कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब सेफ हो। और आज के ट्वेंटी मिनट रिवीजन सीरीज के अंदर जो हम बायो का चैप्टर करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं excretory products and their elimination. And सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे हम ह्यूमन फिजियोलॉजी कर रहे हैं। I hope कि आपने डेफिनेटली प्रीवियस वाली वीडियोस डेफिनेटली देखी हो ह्यूमन फिजियोलॉजी और ट्वेंटी मिनट रिवीजन सीरीज की बायो की। तो अगर पसंद आ रही है तो प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे Instagram को फॉलो कर दें, लिंक डिस्क्रिप्शन में। अगर आपको उसके टू टू थ्री पेजेस के अंदर शॉर्ट नोट्स हमने यहाँ पे लॉन्च कर रखे हैं English World ऐप पर, अगर आपको वो चाहिए तो उसका डिस्क्रिप्शन में पूरा प्रोसेस दे रखा है कि आप कैसे उन्हें एक्सेस कर सकते हो। हमारे नोट्स से नीट में नाइंटी से ninety five percent questions definitely आते हैं, तो प्लीज आप उन जो बायो के शॉर्ट नोट्स मैंने आपके प्रोवाइड करा रखे हैं, English World ऐप डाउनलोड कर लें Google Play Store से। बाकी जो पूरा प्रोसेस डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाकर प्लीज चेकआउट करें, बहुत ज्यादा आपको फायदा होने वाला है। बिना किसी तरीके इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपका जो excretory products and their elimination, जो पहला आपका जो पैराग्राफ है ये इतना ज्यादा आपका इंपॉर्टेंट है नहीं। इसमें मेन जो आपकी बात है कही गई है अमोनिया से रिलेटेड कही गई है कि जो आपका अमोनिया होता है ये मोस्ट टॉक्सिक फॉर्म होता है और ये बहुत ज्यादा इसको रिक्वायरमेंट होती है लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर इसके एलिमिनेशन के लिए। बाकी बहुत सारी चीजें आपके नाइट्रोजनस वेस्ट होती हैं जो कि आप एलिमिनेट होती हैं, जैसे आपके अमोनिया हो गया, यूरिया, यूरिक एसिड वगैरह हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे मेन जो आपकी बात कही गई है वो यहाँ पे क्या कही गई है कि जो प्रोसेस होता है ऑफ एक्सक्रीटिंग अमोनिया उसको मैं बोलता हूँ अमोनोटेलिज्म, ठीक है। और मैनी बोनी फिशेस और आपके एक्वेटिक एम्फीबियंस हो गए, एक्वेटिक इंसेक्ट्स हो गए, ये आपकी अमोनो ये आपके अमोनोटेलिक इन नेचर होते हैं, मतलब ये अमोनिया को एक्सक्रीट कर रहे होते हैं। अमोनिया जो होता है ये बहुत ज्यादा रेडिली सॉल्युबल इन नेचर होता है और it is generally excreted by diffusion process से इसका एक्सक्रीशन हो रहा होता है across the body surface through gill surfaces. अगर मैं फिश की बात करूं एज अमोनियम आयंस, तो ये इस फॉर्म में यहाँ पे एलिमिनेट हो रहा होता है, ठीक है। किडनी यहाँ पे कोई इतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं कर रही होती, ठीक है। अगर मैं मैमल्स की बात करूं तो मैमल्स जैसे मैनी टेरेस्ट्रियल एम्फीबियंस हो गए, मैमल्स हो गए, मरीन फिशेज हो गई, ये आपके क्या एक्सक्रीट करते हैं, ये यूरिया का एक्सक्रीशन कर रहे होते हैं, इसलिए मैं उनको बोलता हूँ यूरियोटेलिक एनिमल्स, ठीक है। जो अमोनिया प्रोड्यूस हो रहा होता है by the process of metabolism, यहाँ पे कन्वर्ट हो जाता है यूरिया के अंदर in the liver of these animals और फिर ये जाके ब्लड में रिलीज होता है which is filtered and excreted out by the kidneys, ठीक है। तो इस तरीके से यूरिया यहाँ पे एक्सक्रीशन हो रहा होता है इन टाइम के एनिमल्स के अंदर, ठीक है। अगर मैं बात करूं रेप्टाइल्स की, बर्ड्स की, लैंड स्नेल्स की, इन सब की बात करूं, इंसेक्ट्स की, तो ये किस फॉर्म में यहाँ पे नाइट्रोजीनियस वेस्ट एक्सक्रीट करते हैं, in the form of uric acid, है ना। यूरिक एसिड के फॉर्म में ये एक्सक्रीट कर रहे होते हैं in the form of pellet और paste with a minimum loss of water. बहुत मिनिमम लॉस ऑफ वाटर यहाँ पे हो रहा होता है और इसलिए मैं इनको बोलता हूँ यूरिकोटेलिक एनिमल्स। तो यूरियोटेलिक और यूरिकोटेलिक में प्लीज डिफरेंस थोड़ा समझना, ठीक है। I hope कि तुम्हें चीज दिख रही होगी, I hope कि समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो आपको जो प्रोटोनेफ्रीडिया होता है या फिर फ्लेम सेल्स की बात करूं, ये एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होता है, किसमें आपका एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर प्ले करेगा, इन प्लेटीहेलमिन्थेस, फ्लैटफॉर्म प्लेटिनिया हो गया, आपके रोटिफर्स हो गए, एनिलिड्स हो गए, सिफेलोकॉर्डेट्स हो गए, इन सब में आपका प्रोटोनेफ्रीडिया फिर फ्लेम सेल्स एक्सक्रीटरी फंक्शन कर रहे होते हैं। आयनिक एंड बेसिकली ऑस्मोरेगुलेशन का ये काम कर रहे होते हैं। अगर मैं बात करूं नेफ्रीडिया की, नेफ्रीडिया जो होते हैं are the tubular excretory structures of earthworms and other annelids. तो अर्थवॉर्म्स एंड अदर एनिलिड्स की बात हो रही है तो नेफ्रीडिया आता है, बाकी ऊपर प्रोटोनेफ्रीडिया हो गया, ठीक है। नेफ्रीडिया क्या करता है, नाइट्रोजनस वेस्ट को रिमूव करता है और मेंटेन करता है फ्लूइड एंड आयनिक बैलेंस। अब मेल्फिजियन ट्यूब्यूल्स, तो मेल्फिजियन ट्यूबुल हमने पहले ही पढ़ा होगा, इंसेक्ट्स के अंदर हम देखते हैं मेल्फिजियन ट्यूब्यूल्स एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर्स होते हैं most of the insects, most of the insects के अंदर हम ये चीज देख रहे होते हैं, इंक्लूडिंग कॉकरोचेस के अंदर ये सारी चीजें हो रही होती हैं।
अब यहाँ पे जो आपकी एंटीनल ग्लैंड्स होती हैं, या फिर मैं बोलता हूँ ग्रीन ग्लैंड्स से आप लोगों को ज़्यादा याद रहेगा, ग्रीन ग्लैंड से ग्रीन ग्लैंड्स ये जो होती हैं perform the excretory function in in crustaceans, जैसे आपके प्रॉन्स हो गए, तो इसमें आपके ग्रीन ग्लैंड्स का यहाँ पे रोल हो रहा होता है। I hope कि तुम्हें चीज़ समझ में आ गई होगी। अब हम बात करने वाले हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम की। तो जैसे कि तुम्हें पता है, अगर ह्यूमन एक्सक्रीटरी सिस्टम की बात करूँ तो आपको वहाँ पे पेयर ऑफ किडनीज देखने को मिलेंगे, ureters one pair of ureters देखने को मिलेंगे, यूरिनरी ब्लैडर और यूरेथ्रा आपको देखने को मिल रहा होगा। Kidneys reddish brown bean shaped structure पहले से हम आप तो पढ़ते आ रहे हैं। इनकी सिचुएशन अगर मैं बात करूँ between the levels of last thoracic and third lumbar vertebra, ये इनकी लोकेशन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, काफी बार आपसे नीट में पूछी जाती है। To the dorsal inner wall of the abdominal cavity. Main क्या है, levels of last thoracic and third lumbar vertebra के लेवल की इन दोनों के बीच में आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। दस से बारह सेंटीमीटर आपकी लेंथ के अंदर हो रही होगी, आपकी फाइव टू सेवन आपकी सेंटीमीटर विड्थ में हो रही होगी, टू टू थ्री सेंटीमीटर आपकी इसकी थिकनेस होगी। और एवरेज वेट अगर पूछा जाए तो एक सौ बीस से लेकर आपका एक सौ सत्तर ग्राम तक इसका वेट होता है किडनी का। ये कुछ बेसिक बेसिक यहाँ पे बातें कही गई हैं। I hope कि तुम्हें चीज समझ में आ गई होगी। देखो ये आपके यहाँ पे दे रखा है ह्यूमन, आपका ह्यूमन यूरिनरी सिस्टम है ना, ह्यूमन यूरिनरी सिस्टम आपको पूरा दे रखा है। ये रही आपकी किडनी, ठीक है, ये आपका कॉर्टेक्स है, ये आपका मेडुला है रीजन, ये आपका पेल्विस रीजन है किडनी का, इंफीरियर वेना केवा, ये आपकी रीनल आर्टरी है, ये रेड वाली रीनल आर्टरी हो गई, ये डोर्सल एओर्टा है, यूरेटर्स आपको ऑलरेडी पता है, यूरिनरी ब्लैडर हो गया और यूरेथ्रा हो गया। तो ये पूरा आपका ह्यूमन यूरिनरी सिस्टम बनाता है। I hope कि तुम्हें ये समझ में आ रहा होगा, और ये पहले बचपन से भी तुम पढ़ते आ रहे हो तो तुम्हें ऐसे यूज टू चीजें लग रही होंगी काफी। देखो सेंटर में अगर मैं बात करूँ तो किडनी में तुम्हें हाइलम देखने को मिलता है ना, एक नॉच होती है हाइलम, जिससे आपके यूरेटर जो आते हैं, through which ureter blood vessels and nerves enter, इसके थ्रू यहाँ पे यूरेटर ब्लड वेसल्स और नर्व एंटर करती है किडनी के अंदर। इनर टू the hilum तुम्हें यहाँ पे ब्रॉड फनल शेप्ड स्पेस मिलेगा, पेल्विस जो कि रीनल पेल्विस तुम्हें दिखाया था मैंने, इसके अंदर तुम्हें प्रोजेक्शन देखने को मिलेंगे, कैलिसिस, ये तुम्हें कैलिसिस देखने को मिलते हैं, तुम्हें प्रोजेक्शन देखने को मिलते हैं कैलिसिस, ठीक है। और आउटर लेयर जो किडनी होती है वो टफ कैप्सूल होता है। इनसाइड तुम्हें यहाँ पे दो जोन देखने को मिलेंगे, आउटर कॉर्टेक्स और मेडुला, जो मैं तुम्हें ऊपर डायग्राम में दिखाया था अभी, ठीक है। और जो मेडुला होता है फिर आके जहाँ पे डिवाइड होता है आपका मेडुलरी पिरामिड्स के अंदर, मेडुला आगे जाके मेडुलरी पिरामिड्स में यहाँ पे डिवाइड हो जाता है, ठीक है। देखो यहाँ पे यही सारी चीज दे रखी है आपका, ये रहा मेडुलरी पिरामिड्स, आप देखो ये आपका, ये आपके यहाँ पे मेडुलरी पिरामिड्स आपको देखने को मिले, ये आपका कैलिक्स वाला रीजन हुआ, ठीक है। ये आपका देखो रीनल पेल्विस, ये वाला आपका पेल्विस वाला रीजन हुआ, ये यूरेटर है, रीनल आर्टरी रीनल वेन यहाँ पे अंदर जा रही हाइलम के थ्रू, कॉर्टेक्स आपका ये रीजन हो गया, रीनल कैप्सूल आपको आउटर देखने को मिलता है, रीनल आपको कॉलम देखने को मिलता है, ये वाला पोर्शन। I hope कि तुम्हें पूरा ही समझ में आ गया होगा। लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन है, डायग्रामेटिक आपका व्यू ऑफ the kidney हो गया। और यहाँ जो तुम्हें रीनल कॉलम्स हैं, इन जो तुम्हें रीनल कॉलम्स में दिखा रहा हूँ, इनका तुम्हें दूसरा नाम इनको बोलते हैं कॉलम्स ऑफ बर्टिनी। तो ये जो रीनल कॉलम तुम्हें मैं दिखाया तभी, रीनल कॉलम दिख रहे हैं, रीनल कॉलम, यही आपके कॉलम्स ऑफ बर्टिनी भी मैंने कहता हूँ, ठीक है। ईच किडनी आपको सबको पता है, ईच किडनी के अंदर नेफ्रॉन आपका यहाँ पे स्ट्रक्चर होता है, कॉम्प्लेक्स ट्यूबुलर स्ट्रक्चर नेफ्रॉन जो होता है, and this is a functional unit बोलते हैं आपकी किडनी की, नेफ्रॉन, जिसे हम ऑलरेडी बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। आपके नेफ्रॉन के अंदर दो पार्ट आपको देखने को मिलते हैं, एक तो आपका ग्लोमेरुलस हो गया, आपका रीनल ट्यूब्यूल हो गया, ठीक है।
Glomerulus tuft of capillaries से बना होता है, formed by afferent arteriole. Afferent मतलब आ रही है, ये फाइन ब्रांच है रीनल आर्टरी की, आफ्रेंट आर्टरियोल। ग्लोमेरुलस से ब्लड अवे किसके थ्रू जाएगा, ईफ्रेंट आर्टरी। आफ्रेंट मतलब ला रहा है, ईफ्रेंट मतलब जा रहा है, ईफ्रेंट आर्टरियोल जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको एक double walled cup like structure Bowman's capsule देखने को मिलता है, जो कि आपका एनक्लोज करता है ग्लोमेरुलस को, ठीक है। अब जो ग्लोमेरुलस होता है बोमेंस कैप्सूल के साथ मिलकर ये बोलते हैं हम इसको मेल्फीजियन बॉडी या फिर बोलता हूँ रीनल कॉर्पस्कल। काफी ज्यादा नीट में पूछा जाता है रीनल कॉर्पस्कल या फिर मेल्फीजियन। अगर मैं बात करूँ बॉडी किससे बनी होती है, glomerulus along with the Bowman's capsule. I hope की चीज समझ में आ गई होगी। अब आपको आगे जाके जो ट्यूब्यूल होता है या हाईली कॉइल्ड नेटवर्क पीसीटी में आपको आपको आगे जाके देखने को मिलता है प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स। देखो यहाँ पे सारी चीजें ऑलरेडी गिवन है आपका, आफ्रेंट आर्टरी, आपकी इफरेंट आर्ट्रियोल आपको गिवन है, यहाँ पे आफ्रेंट आर्ट्रियोल गिवन है, ये आपको ग्लोमेरुलस गिवन है, ये एक इसको एनक्लोज कौन करता है, आपका बोमेंस कैप्सूल करता है। ये दोनों आपको मिलकर आपको रीनल कॉर्पस्कल आपको क्रिएट कर रहे होते हैं। इसके बाद ये आपकी आगे जाके एक्सटेंड हो रही होती है आपकी, देखो ये पीसीटी प्रॉक्सिमल कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल्स, इसका नीचे जाके और, और फर्दर ये आपके एक्सटेंड हो रही होती है आपकी हेनलेज लूप में, जो कि आपकी लूप ऑफ हेनले होता है, आपकी डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले है, ये आपका असेंडिंग लूप ऑफ हेनले है, ये आपका असेंडिंग लूप ऑफ हेनले हुआ, ये आपका डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले हुआ। ये तो I hope की समझ गए होंगे। इसके आगे जाके ये डीसीटी जो कि डिस्टल कन्वर्टेड ट्यूब्यूल में कन्वर्ट होता है, उसके बाद आगे जाके ये ये आपकी कलेक्टिंग डक्ट आपको देखने को मिल रही है। I hope कि तुम्हें चीज समझ में आ गई हो, तो एक बार डायग्राम से तुम्हें व्यू आपको बता दिया, एक बार अपनी बुक में भी तुम मार्क कर लेना इस चीज को। देखो हेयर पिन लूप, यहाँ पे hair pin shape Henle's loop में तुम्हें दिखा दिया है। इसके बाद तुम्हें डिसेंडिंग असेंडिंग इसमें होता है, फिर तुम्हें यहाँ पे डीसीटी देखने को मिलता है, एनर्जी हाईली कॉइल्ड ट्यूबरकल रीजन है। उसके बाद तुम्हें एक स्ट्रेट ओपन ट्यूब तुम्हें देखने को मिलती है कलेक्टिंग डक्ट, जो कि नेफ्रॉन जहां पे जाके ओपन हो जाता है। अब यहाँ पे जो मेल्फीजियन कॉर्पस्कल आपका पीसीटी हुआ, डीसीटी हुआ, जो मैंने आपको सब बताया, P C T, D C T, nephron are situated in the cortical region of the kidney, याद रखना ये सब आपके cortical region of the kidney में प्रेजेंट होते हैं। जबकि अगर मैं लूप ऑफ हेनले की बात करूं, लूप ऑफ हेनले जो होगा ये आपका मेडुलरी रीजन मेडुला में आके जाके डिप करता है, where the loop of Henle dips into the medulla, ये मेडुला में आपका डिप कर रहा होता है। इन मेजॉरिटी ऑफ नेफ्रॉन्स जो लूप ऑफ हेनले है वो काफी ज्यादा शॉर्ट होता है, तो वो मेडुला में डिप नहीं कर पाता, तो extend only very little into the medulla, बहुत बहुत कम हद तक ये मेडुला में जाके एक्सटेंड करता है। बट सच नेफ्रॉन्स को बोलता हूं कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स, क्योंकि ज्यादातर पार्ट उसका कॉर्टेक्स वाले कॉर्टेक्स वाले कॉर्टिकल रीजन में है। कुछ आपके नेफ्रॉन्स में जो आपका लूप ऑफ हेनले होता है वो काफी लॉन्ग हो जाएगा, जो कि डीप इनटू the medulla आपका रन कर रहा होगा, और वहां पे उन टाइप के नेफ्रॉन्स को बोलता हूं जक्स्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन्स। तो दो टाइप के नेफ्रॉन्स आपको cortical and juxta medullary nephrons पता लगे in in respect to the loop of Henle, वो डिप कितना एक्सटेंड कर रहा है मेडुला के अंदर, उसके बेसिस पे ये चीजें डिस्कस हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे यही डायग्राम आपको गिवन है, आफ्रेंट आर्टेरियोल आने वाला, ये जाने वाला ब्लड ले जाता है, ये आपका वुमेन्स कैप्सूल हो गया, आउटर आपका आपका पीसीटी हो गया, जाके जाके एक्सटेंड करके लूप ऑफ हेनले में करता है, फिर हेनले असेंड आपका डिसेंडिंग असेंडिंग डीसीटी और कलेक्टिंग डक्ट, ठीक है। यहाँ पे आपका ये चीज लिखी हुई जो आपका इफरेंट आर्टेरियोल होता है emerge from the glomerulus forms a fine capillary network यहाँ पे फॉर्म करता है अराउंड the renal tubule, जिसको बोलता हूँ पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज का फॉर्मेशन हो रहा होता है। एक माइन्यूट वेसल होती है इस नेटवर्क से जो कि रन पैरेलली किसके करती है, आपकी हेनलेज के, हेनलेज लूप ऑफ हेनले के, जो कि एक यू शेप्ड वासा रेक्टा यहाँ पे आपका बन रहा होता है, उसको बोलते हैं यू शेप्ड वासा रेक्टा। और वासा रेक्टा जो होती है एब्सेंट होती है, फिर हाईली रिड्यूस्ड होती है इन कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स, है ना, कॉर्टिकल नेफ्रॉन्स में ये चीज एब्सेंट होती है, ठीक है। दो टाइप के नेफ्रॉन्स मैंने आपको पढ़ाई थी, ठीक है। अब बात करने वाले हम यूरिन फॉर्मेशन की। भाई यूरिन फॉर्मेशन के लिए तीन मेन प्रोसेस आपको याद रखने पड़ेंगे। एक तो आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन हो गया, एक आपका रीएब्जॉर्प्शन है और आपका एक सिक्रीशन है। ये तीन चीजें हैं। पहले आपका ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन होता है, फिल्ट्रेशन है, फिर आपका रीएब्जॉर्प्शन हो रहा है, फिर आपका सिक्रीशन हो रहा है। तो ये तीन आपको बेसिक चीजें आपको याद रखनी है। सबसे पहले आपको जो फर्स्ट स्टेप होता है यूरिन फॉर्मेशन का is the filtration of the blood. पहले ब्लड फिल्टर होगा जो कि आपका that which is carried out by the glomerulus and it is known as glomerular filtration. तो नाम से समझ में आ रहा है कि ब्लड का फिल्ट्रेशन हो रहा है, ठीक है। एवरेज में आपका ग्यारह सौ से बारह सौ एम एल ऑफ ब्लड होता है filter by the kidneys per minute, which constitute रफली one fifth of the blood pumped out by each ventricle of the heart in a minute, ठीक है। तो आपको मेन यहाँ पे क्या चीज याद रखनी है कि ग्यारह सौ से बारह सौ M L of the blood आपको फिल्टर किया जाता है by the kidneys per minute, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे इसको हमने कंपेयर किया है यहाँ पे आपके blood pumped out by each ventricle in the of the heart in a minute है ना, जो कि वन फिफ्थ आपका हो रहा होता है, ठीक है। अब आपका जो ग्लोमेरुलर कैपिलरी ब्लड प्रेशर होता है ये आपका causes filtration of the blood through three layers. ये तीन लेयर्स के थ्रू आपका फिल्ट्रेशन हो रहा होता है। वो कौन कौन सी लेयर है? सबसे पहले आपकी होती है endothelium of glomerular blood vessels, पहले ब्लड वेसल्स के एंडोथीलियम हो गए, ग्लोमेरुलर एंडोथीलियम। फिर आपकी आती है बोमेन्स कैप्सूल की एपिथेलियम, ठीक है। उसके बाद आपकी आती है basement membrane between these two layers, इन दो लेयर्स के बीच में जो बेसमेंट मेम्ब्रेन प्रेजेंट है, ये आपके तीन लेयर्स इंपॉर्टेंट है जो कि फिल्ट्रेशन का काम कर रही होती हैं। अब आपके जो बोमेन्स कैप्सूल पे आपके जो एपिथेलियल सेल्स प्रेजेंट है ना, epithelial cells of Bowman's capsule की बात करूं, उनको मैं बोलता हूं पोडोसाइट्स। ये आपके अरेंज होते हैं इन एन इंट्रिकेट मैनर, जिससे आपके कुछ माइन्यूट स्पोर्ट्स रह जाते हैं, जिन्हें मैं बोलता हूं स्लिट्स, मतलब फिल्ट्रेशन स्लिट्स का नाम दूंगा फिर स्लिट पोर्स का, जो कि हेल्प कर रहे होते हैं फिल्ट्रेशन के प्रोसेस में। I hope कि तुम्हें चीज समझ में आ रही होगी। और यहाँ पे सारा बहुत अच्छे से बहुत फाइनली फिल्ट्रेशन हो रहा होता है, almost all the constituents of the plasma except the proteins. तो प्रोटीन्स यहाँ पे फिल्टर नहीं हो पाते, pass on to the lumen, वो यहाँ पे पास हो जाते हैं ल्यूमन के अंदर of the Bowman's capsule. Therefore this is considered as a ultra filtration, एक अल्ट्रा फिल्ट्रेशन का प्रोसेस ये इसको बोलते आए हो कि तुम्हें डेफिनेटली समझ में आ गया। बहुत बेसिक बेसिक तुम्हें बस तीन प्रोसेस याद रखने हैं, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, फिर रीअब्जॉर्प्शन और फिर सिक्रीशन। फिल्ट्रेशन हमने पढ़ लिया। अब जी एफ आर की बात करूं तो वही बात है आपके कितना अमाउंट ऑफ फिल्ट्रेट आपका प्रोड्यूस हो रहा है by the kidneys per minute, तो आपको वो जी एफ आर बोलता हूँ, ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेट रेट। और एक अगर हेल्दी इंडिविजुअल की बात करूँ तो लगभग वो एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट होता है, जो कि मतलब एक सौ अस्सी litre per day, one eighty litres per day. दोनों वैल्यूज याद रखनी क्योंकि नीट में पूछी जाती है, one eighty litre per day या फिर एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट। अब आपका जो जे जी ए होता है, मतलब आपका जस्टा ग्लोमेरुलर अपैरेटस होता है, ये is a special sensitive region है formed by the cellular modification in the D C T. D C T के अंदर कुछ सेलुलर मॉडिफिकेशन होती है as well as the afferent arteriole की आपके यहाँ पे मॉडिफिकेशन हो रही है। तो D C T and afferent arteriole की यहाँ पे मॉडिफिकेशन की वजह से at the location of their contact, उसकी वजह से जे जी ए बनता है, एक स्पेशलाइज्ड यहाँ पे सेंसिटिव रीजन होता है। जे जी ए मतलब जक्स्ट्रा ग्लोमेरुलर अपैरेटस, ठीक है। अगर मान लो आपका जी एफ आर में कम आया, फॉल हुआ, जी एफ आर में फॉल हुआ, तो ये जे जी जो आपके सेल्स होते हैं ये आपके स्टिमुलेट होंगे और रिलीज करेंगे renin, R E N I N release करेंगे, जो कि स्टिमुलेट करेगा आगे जाके ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो को and thereby G F R back to normal. तो ये एक तरीके का डिफेंस, एक प्रिवेंटिव मेजर है। तो जैसे आपका अगर जी एफ आर कम होगा तो जे जी सेल्स यहाँ पे स्टिमुलेट करेंगे, जो कि रेनिन सिक्रीट करेंगे, जिससे आपका जो ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो है वो स्टिमुलेट होगा और वापस जी एफ आर आपका नॉर्मल आ जाएगा। I hope कि तुम्हें चीज़ समझ में आ गई होगी। यहाँ पे एक आपको बहुत बेसिक बेसिक चीज़ बात ही कही कि मान लो जो हमारा जो फिल्ट्रेट फॉर्म्ड है, आपको पता है एक सौ अस्सी लीटर यहाँ पे बन रहा है आपका फिल्ट्रेट, आपका एक सौ अस्सी लीटर बन रहा है, बट यहाँ पे यूरिन जो रिलीज होती है आपकी दिन के अंदर वो वन पॉइंट फाइव लीटर्स होती है। इसका मतलब आपको क्या चीज़ शो कर रहा है कि आपकी जो निन्यानवे परसेंट आपकी जो फिल्ट्रेट है वो आपका रीएब्जॉर्प्शन हो रहा होता है, रीएब्जॉर्ब हो जाती है बाय the renal tubules, और इसी से आपका दूसरा प्रोसेस का नाम आया that is reabsorption. ठीक है, बस ये यहाँ पे बात कही गई है। जो नाइट्रोजनस वेस्ट होते हैं are absorbed by the passive transport, याद रखना नाइट्रोजनस वेस्ट जो होते हैं वो पैसिव ट्रांसपोर्ट से एब्जॉर्ब होते हैं, जबकि आपका ग्लूकोज, अमीनो एसिड, सोडियम हो गया, ये एक्टिवली यहाँ पे एब्जॉर्ब हो रहे होते हैं। अगर वाटर की रीएब्जॉर्प्शन की बात करूं तो ये पैसिवली आपका काम हो रहा होगा। ठीक है, ये बहुत बेसिक बेसिक सी चीजें आपको दे रखी है। अब जब आपका यूरिन फॉर्मेशन हो रहा होता है तो आपके जो ट्यूब्यू आपके जो ट्यूबुलर सेल्स होते हैं वो सिक्रीट करते हैं आपके H plus, के प्लस और अमोनिया, जिससे इनटू the filtrate, उसको फिल्ट्रेट में यहाँ पे ये आपके सिक्रीट कर रहे होते हैं, और ये सिक्रीशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं हमारे यूरिन फॉर्मेशन के लिए। It helps in maintenance of the ionic and acid base balance of the body fluids, very important. काफ़ी लोग इस लाइन को मिस कर देते हैं, तो ये आपकी बात ionic and acid base balance को मेंटेन करने के लिए ट्यूबुलर सिक्रीशंस हो रहे होते हैं। ठीक है, I hope कि तुम्हें यहाँ तक चीज़ समझ में आ गई होगी। अब हम बात करने वाले हैं फंक्शंस ऑफ the tubules की। सबसे पहले आपका पी सी टी आता है। पी सी टी हमने बात करी, पी सी टी जो होता है simple cuboidal brush border epithelium से यहाँ पे लाइंड होता है, जो कि यहाँ पे सरफेस एरिया को इंक्रीज करता है for the process of reabsorption. इसके बाद आपके nearly all essential nutrients seventy to eighty percent अगर मैं बात करूँ इलेक्ट्रोलाइट्स एंड वाटर जो कि रीएब्जॉर्ब होते हैं इस सेगमेंट से। ठीक है, पी सी टी और क्या मेंटेन करता है आपका P H and the ionic balance maintain कर रहा है by selective secretion of the hydrogen ions, ammonium, potassium, जो मैंने आपको ऊपर बताया ट्यूबुलर सिक्रीशंस के बारे में। ठीक है, इसके बाद आपका आता है Henle's loop. Henle's Henle's loop का क्या काम है? Maintenance of the high osmolarity of the medullary interstitium fluid, maintenance करता है हाई ऑस्मोलैरिटी। डिसेंडिंग लूप जो होता है, याद रखना, पहले डिसेंडिंग पहले डिसेंडिंग आया फिर असेंडिंग आया, तो जो डिसेंडिंग लूप होता है ये परमिएबल होता है वाटर से, वाटर के लिए ना, परमिएबल होता है वाटर के लिए, और बाकी इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए इम्परमिएबल होता है। तो एक याद कर लो, असेंडिंग जस्ट उल्टा हो जाएगा। असेंडिंग क्या होगा आपका, इम्परमिएबल होगा वाटर के लिए, बाकी अदर अदर आपके इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए आपके परमिएबल होगा। तो बस आपको एक याद रखना पड़ेगा, डिसेंडिंग है तो इसके लिए वाटर परमिएबल है, बाकी इलेक्ट्रोलाइट्स नहीं है, असेंडिंग जस्ट उल्टा। ठीक है, इसके बाद आपका आता है डी सी टी। डी सी टी क्या होता है? Conditional reabsorption of sodium and water takes place in this segment. ये बहुत बार नीट में लाइन पूछी गई है, तो ये नीट में भी आपकी कई बार आपसे पूछी जाती है, तो प्लीज इसको याद रख लें कि आपकी कंडीशनल रीअब्जॉर्प्शन जहां आ जाए सोडियम एंड वाटर का, तो ये डी सी टी आप लिख के आओगे। बाकी आपको S C O three negative, selective secretion of hydrogen, potassium, जो ऊपर वाली चीज़ें सब सेम है, पी एच मेंटेन और सोडियम पोटेशियम बैलेंस मेंटेन के लिए होता है। ठीक है, Conditional word very very important है। कलेक्टिंग डक्ट का क्या फंक्शन है, जो कि एक्सटेंड करती है from the cortex of the kidney to the inner part of the medulla. Large amount of water could be reabsorbed from this region, produce a concentrated urine. अगर मान लो बहुत ज़्यादा, इससे बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ आपका वाटर यहाँ पे रीअब्जॉर्ब हो सकता है, जो कि यहाँ पे रिजल्ट करेगा कंसंट्रेटेड यूरिन, क्योंकि पानी नहीं होगा यूरिन में तो कंसंट्रेटेड बन जाएगी। तो कलेक्टिंग डक्ट का बेसिकली यहाँ पे ये काम होता है।
ये ऑस्मोलैरिटी यहाँ पे मेंटेन भी कर रहा होता है। और इसका और क्या काम होता है, maintenance of the P H and ionic balance of the blood by selective secretion of H plus and K plus ions का सेलेक्टिव सिक्रीशन ये भी कर रहा होता है। बट मेन क्या चीज़ है, आपका यहाँ पे बहुत ज़्यादा रीअब्जॉर्प्शन ही कर सकता है वाटर का, जिससे कंसंट्रेटेड यूरिन में रिजल्ट यहाँ पे हो सकता है, ठीक है। I hope की चीज़ समझ में आ गई हो। देखो यहाँ पे यही आपकी चीज़ समझाई गई है, ये आपका पी सी टी है, ये आपका यहाँ पे डी सी टी वाला पार्ट दे रखा है, है ना, ये कॉर्टेक्स रीजन है, ये आपका मेडुलर वाला रीजन हो गया, ठीक है। ये आप देख सकते हो डिसेंडिंग लूप ऑफ हेनले है, ये आपका असेंडिंग लूप ऑफ हेनले है, ये आपकी कलेक्टिंग डक्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। I hope कि तुम्हें चीज़ समझ में आ गई होगी। इस यहाँ पे आपको थिन आपको थिन एंड थिक सेगमेंट होता है असेंडिंग लिम्ब का, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो क्या क्या चीज़ें यहाँ पे हो रही हैं, ठीक है। ये देखो आप पहला आपने आपको बताया था आपको जो डिसेंडिंग लिम्ब होता है ये वाटर के परमेबल होता है, तो यहाँ पे एच टू आपका यहाँ पे ट्रांसपोर्ट हो सकता है, यहाँ पे इलेक्ट्रोलाइट्स ट्रांसपोर्ट नहीं हो सकते। जैसे आपका असेंडिंग लिम्ब पे आओगे तो यहाँ पे वाटर परमेबल नहीं होता, आपके इलेक्ट्रोलाइट्स होते हैं तो कोई इलेक्ट्रोलाइट्स ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं, ठीक है। ये आपको कुछ चीज़ यहाँ पे दिखाई गई। कलेक्टिंग डक्ट देखो वाटर यहाँ पे बहुत ज़्यादा रीअब्जॉर्प्शन का कलेक्टिंग डक्ट यहाँ पे काम कर रहा होता है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ना। ऊपर आपको यहाँ पे काफ़ी सारे जो मैंने आपको बताया ना S C O three, N A C L, water, nutrient, ये सब आपके यहाँ पे ट्रांसपोर्ट चल रहा है। इसके बारे में थोड़ा इसके बारे में डेफिनेटली आप इसको याद करना है जब भी अगर आ जाए। वैसे ये नीट में तो नहीं पूछा जाएगा, अगर बोर्ड एग्जाम्स में आता है तो डेफिनेटली तुम इस चीज़ को चेकआउट कर सकते हो। हम बात करने वाले हैं mechanism of concentration of the filtrate का, जो हेनलेज हेनलेज लूप और वासा रेक्टा होता है, लूप ऑफ हेनले और वासा रेक्टा, ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल आपका सिग्निफिकेंट रोल प्ले कर रहा होता है इस चीज़ में। The flow of filtrate in the two limbs of Henle's loop in the opposite direction. आपको पता है यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन में ये चीज मूव हो रही होती है। वासा रेक्टा और ये हेनलेज लूप जस्ट आपस में जस्ट ये पैरेलली ऐसे करके प्लेस होते हैं, तो यहाँ पे इसमें जस्ट फ्लो जो होता है यहाँ पे वो जस्ट अपोजिट होता है फिल्ट्रेट का, ठीक है, जस्ट उल्टा होता है। दस फॉर्म्स का काउंटर करंट, तो काउंटर करंट मैकेनिज्म में ऐसे कहता हूँ, इसलिए यहाँ पे जस्ट क्योंकि यहाँ पे फ्लो जो है वो अपोजिट है दोनों में। जो प्रॉक्सिमिटी है between the Henle's loop and the vasa recta as well as the counter current आपका, ये जो हेल्प करता है maintaining the and increasing osmolarity towards the inner medullary interstitium. तो जैसे आप जैसे मेडुला की तरफ आप जा रहे होगे इनर मेडुलरी इंटरस्टिशियम में, आपकी जो ऑस्मोलैरिटी है वो बढ़ती चली जाएगी, ठीक है। आप यहाँ पे देख भी सकते हो, देखो ये चीज, ये देखो यहाँ पे दिखा हुआ है यहाँ पे साफ साफ, ये देखो यहाँ पे आपका थ्री हंड्रेड है, ये देखो यहाँ पे थ्री हंड्रेड है, ये सिक्स हंड्रेड हुआ, ये नाइन हंड्रेड हुआ, ये ट्वेल्व हंड्रेड हुआ, ठीक है। आप देख सकते हो जैसा जैसे जैसे आप इनर मेडुला की तरफ जा रहे हो तो आपको यहाँ पे बढ़ता जा रहा है ऑस्मोलैरिटी। तो ये इसका मेन कारण क्या है कि आपके यहाँ पे बहुत क्लोज प्रॉक्सिमिटी आपकी वासा रेक्टा एंड लूप हेनले की, और यहाँ पे जो अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है इनमें फिल्ट्रेट, ठीक है। तो देखो थ्री हंड्रेड से लेकर ट्वेल्व हंड्रेड के बीच में यहाँ पे थ्री हंड्रेड से ट्वेल्व हंड्रेड आपका हो गया अगर आप इनर मेडुला की तरफ जा रहे हो। और ये जो आपका मेंटेन करता है, तो this gradient is mainly caused by N A C L and urea का यहाँ पे मेन काम होता है। N A C L की बात करूँ जो ट्रांसपोर्ट होता है by the ascending loop of Henle which is exchange with the descending limb of the vasa recta, ठीक है। यहाँ पे यही बात लिखी गई है कि आपका जो असेंडिंग लिम्ब होता है, ठीक है, ये देखो ये आपका वासा रेक्टा, ये आपका वासा रेक्टा, ये आपका नेफ्रॉन है ना, नेफ्रॉन, ठीक है, ये आपका वासा रेक्टा है। आपको यहाँ पे क्या गई बात कही गई है, जो ascending limb of loop of Henle, ये वाला आपका असेंडिंग लिम्ब है, इसमें आपका जो इससे आपका N A C L बाहर निकलता है और ये जाके आपका यहाँ पे डिसेंडिंग आपका लिम्ब ऑफ वासा रेक्टा से यहाँ पे हो रहा होता है। ये आपका डिसेंडिंग लिम्ब है वासा रेक्टा का, ये असेंडिंग है, जस्ट यहाँ पे उल्टा है, ये आपका यहाँ पे डिसेंडिंग है, ये आपका असेंडिंग है, जस्ट उल्टा याद रखना। ये हम यहाँ नेफ्रॉन है, ये आपका वासा रेक्टा, तो आपका असेंडिंग लिम्ब है तो इसका डिसेंडिंग लिम्ब है, तो N A C L आपका असेंडिंग लिम्ब से निकलकर आपका यहाँ पे एक्सचेंज होता है आपका descending limb of vasa recta से। दोबारा एक बार पीछे वीडियो करो, I hope कि तुम्हें समझ में आ जाए। इसके बाद आपको जो N A C L होता है वो इंटरस्टिशियम में आपका यहाँ पे इंटरस्टिशियम में रिटर्न हो जाता है by the ascending portion of the vasa recta, क्योंकि ये डिसेंडिंग वाला ऊपर जाएगा, ठीक है। देखो यहाँ पे यहाँ पे ये चीज लिखी हुई है, ठीक है। डिसेंडिंग वाला आप यहाँ पे असेंडिंग में जाएगा और यहाँ पे जाके वापस इंटरस्टिशियम में जाके ये रिटर्न वापस हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये चीज बात कही गई। दोबारा एक बार मेरी वीडियो को पीछे जूम पीछे करो और तुम समझो इस बात। सिमिलरली यहाँ पे यूरिया का आप यहाँ पे आपको ट्रांसपोर्ट हो रहा होता है, कैसे, thin segment of ascending limb of loop of Henle which is transport back to the interstitium by the collecting duct. तो यूरिया जो होता है वो कलेक्टिंग डक्ट के थ्रू इंटरस्टिशियम में वापस चला जाता है। The above describe transport जो आपका सब, मैंने सब्सटेंसेस बताए, ये एक special arrangement of loop of Henle and vasa recta की वजह से पॉसिबल हो पाता है, जो कि मैंने आपको पहले ही बताया काउंटर करंट मैकेनिज्म यहाँ पे हो रहा है। और ये क्या मेन आपका हेल्प कर रहा होता है, help to maintain the concentration gradient. Concentration gradient very very important, मैंने आपको कई जगह बताया, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। तो ये चीज मेंटेन हो रही होती है काउंटर करंट मैकेनिज्म की हेल्प से। आपकी जो आपकी जो ह्यूमन किडनीज होती है can produce urine four times concentrated. हमारी जो यहाँ पे ह्यूमन किडनीज होती है can produce urine nearly four times concentrated than the initial filtrate formed. Initial filtrate जो फॉर्म होता है उससे लगभग चार गुना ज्यादा यहाँ पे कंसंट्रेटेड यूरिन का फॉर्मेशन हो रहा होता है ह्यूमन किडनीज के थ्रू, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करने वाले हैं रेगुलेशन ऑफ किडनी फंक्शन, ठीक है। अब रेगुलेशन आपको किडनी फंक्शन डेफिनेटली कर रहे होंगे, है ना, और ये चीज आपकी एक हार्मोनल फीडबैक मैकेनिज्म से यहाँ पे हो रही होती है। हार्मोनल फीडबैक मैकेनिज्म जो कि आप इन्वॉल्व करता है हाइपोथैलेमस को, जे जी ए जो आपको मैंने पहले ही बताया, और आपका सर्टेन एक्सटेंट हार्ट भी इसमें इन्वॉल्व होता है। आप आपके जो, अब आपके जो ऑस्मो रिसेप्टर्स होते हैं बॉडी के अंदर वो एक्टिवेटेड होते हैं कब, जब आपके चेंज बॉडी वॉल्यूम में अगर कोई चेंज आए तो ये आपके एक्टिवेट हो जाएंगे ऑस्मो रिसेप्टर्स, ठीक है। Body fluid volume and ionic concentration की वजह से यहाँ पे अगर कोई भी चेंजेस आते हैं इनमें तो डेफिनेटली ये आपके एक्टिव होंगे। And excessive loss of fluid from the body can activate the receptors, जो कि आप स्टिमुलेट करेंगे हाइपोथैलेमस को, और वहां पे हाइपोथैलेमस से कहेंगे तुम ए डी एच हार्मोन को सिक्रीट करो। ए डी एच क्या है आपका एंटी डाययूरेटिक हार्मोन, और या फिर वैसोप्रेसिन भी इसका दूसरा नाम है, जिससे वो क्या करेगा from the hypo neuro hypophysis से रिलीज होंगे, ठीक है। ए डी एच का काम क्या होता है, रीअब्जॉर्प्शन ऑफ वाटर। तो ए डी एच क्या करेगा, वाटर रीअब्जॉर्प्शन करेगा from the later parts of the tubule, और यहाँ पे डाययूरेसिस यहाँ पे प्रिवेंट हो जाएगी, तो लॉस ऑफ वाटर जो हो रहा था वो नहीं हो पाएगा। अगर बॉडी फ्लूइड वॉल्यूम यहाँ पे बढ़ गया तो डेफिनेटली ए डी एच जो है ये सप्रेस हो जाएगा, ठीक है। ए डी एच आपको सप्रेस हो जाएगा। ऑस्मोरिसेप्टर्स क्या कहेंगे कि भाई तुम सप्रेस हो, बंद हो, तुम्हारा काम रीअब्जॉर्प्शन नहीं है अब, है ना, क्योंकि body volume body fluid volume बढ़ गया है। A D H can also affect the kidney function by constrictory effects on blood vessels, है ना। This causes an increase in the blood pressure, है ना। ब्लड प्रेशर भी यहाँ पे इंक्रीज करने में ए डी एच आपकी हेल्प कर सकता है। अगर ब्लड प्रेशर इंक्रीज होता है तो जी एफ आर भी इंक्रीज होगा। पहले आपका ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो इंक्रीज हुआ और फिर आपका आखिरी में जी एफ आर इंक्रीज हो गया। अब जे जी ए जो मैंने आपको बताया था, जे जी ए मैंने आपको पहले ही बताया था कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक रेगुलेटरी रोल है। मैंने बोला अगर यहाँ पे ग्लोमेरुलर ब्लड फ्लो आपका कम हुआ तो क्या होगा, ये रेनिन रेनिन सिक्रीट करेगा, जो कि एंजियोटेंसिन को आपको जो ब्लड में है वो एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट करेगा। तो पहले एंजियोटेंसिन आपका एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट हुआ, ठीक है, एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट हुआ, उसके बाद ये आगे जाके एंजियोटेंसिन टू, आपको पहले एंजियोटेंसिनोजन एंजियोटेंसिन वन में कन्वर्ट हुआ, फिर आपका एंजियोटेंसिन वन आपका फर्दर आपका एंजियोटेंसिन टू में कन्वर्ट हुआ, और एंजियोटेंसिन टू जो है आपका पावरफुल वैसोकंस्ट्रिक्टर है, मतलब ये आपका ग्लोमेरुलर ब्लड प्रेशर बढ़ाएगा, इंक्रीज करेगा, जिससे आपका जी एफ आर भी इंक्रीज होगा। और ये आपका जो एंजियोटेंसिन टू होता है एक्टिवेट करता है एड्रिनल कॉर्टेक्स को, जिससे रिलीज कर सके एल्डोस्टेरोन। और एल्डोस्टेरोन का काम यही होता है क्या, reabsorption of sodium and water.
तो सोडियम एंड वाटर की रीअब्जॉर्प्शन करा कर आपका डी सी टी से ये भी आपका increase in the blood pressure और जी एफ आर में हेल्प कर रहा होगा। और इस पूरे कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म का नाम देता हूँ रेनिन एंजियोटेंसिन मैकेनिज्म, इसमें रास मैकेनिज्म का भी नाम देता हूँ। ये आप आगे फिजियो में भी पढ़ रहे होगे इन एम बी बी एस, ठीक है। अगर मान लो इंक्रीज हो रहा है blood flow to the atria of the heart में, तो ये आपका रिलीज करेगा A N F, that is known as atrial natriuretic factor. और ये क्या कराता है, वेजोडाइलेशन का काम करता है। तो आपका क्या कराएगा, dilation of the blood vessels, और इसलिए इसके कारण अगर डायलेशन ब्लड वेसल्स की होगी तो ब्लड प्रेशर आपका कम हो जाएगा। तो हर एक चीज़ का बॉडी में एक डेफिनेटली प्रिवेंटिव मेजर आपको देखने को मिल रहा होता है। अब बात करने वाले हैं मिक्चुरेशन की। अब बात करने वाले हैं मिक्चुरेशन की। बहुत नॉर्मल सी डेफिनेशन इस चीज़ की, सबको ऑलरेडी पता है। The process of release of urine is known as micturition and the neural mechanism causing it is the micturition reflex मैं बोलता हूँ, क्योंकि न्यूरल मैकेनिज्म जिसे चीज़ को यहाँ पे गार्ड कर रहा है। एडल्ट ह्यूमन की हम पहली बात कर चुके हैं, एक से डेढ़ लीटर ऑफ यहाँ पे यूरिन आपकी पर डे यहाँ पे निकल रही होती है, और average twenty to thirty gram of urea is excreted out per day. तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट यहाँ पे कुछ यहाँ पे इस चैप्टर में वैल्यूज हैं जो कि आपको याद रखनी है। आपकी जो किडनी होती है slightly acidic, P H six point zero की होती है, तो प्लीज़ आप इसको भी याद रखना। और फॉर एग्जांपल आपके अगर आपके यूरिन में आपके ग्लूकोज प्रेजेंट है ना, ग्लूकोज आ रहा है तो इसको ग्लाइकोसूरिया बोलता हूँ, कीटोन बॉडीज आ रही है तो कीटोनूरिया बोलता हूँ, है ना। ये आपके कुछ बेसिक बेसिक यहाँ पे पार्ट है इन the urine. और अगर ये अगर ये आपकी ये चीज़ें हो रही हैं तो ये एक इंडिकेटिव है ऑफ डायबिटीज़ मेलाइटस, तो ये आपका आप इस चीज़ से शो कर सकते हो, ठीक है। अब और ऑर्गन्स का क्या काम है एक्सक्रीशन में, ये बहुत ही ऐसी लल्लू सा टॉपिक है, इसको फटाफट देख लेते हैं। तो जैसे आपके अगर लंग्स की बात करूँ तो remove large amount of carbon dioxide करते हैं लगभग दो सौ एम एल पर मिनट, और also significant quantities of water करेगा ये आपके एक्सक्रीट। लिवर जो होता है लार्जेस्ट ग्लैंड होती है इन बॉडी, ये बाइल कंटेनिंग सब्सटेंस जैसे बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन, कोलेस्ट्रॉल, ये डिग्रेडेड स्टेरॉइड हार्मोन, विटामिन, drugs को सिक्रीट कर रही होती है, ठीक है। तो most of substances ultimately pass out हो जाते हैं विद the digestive waste, ठीक है। स्वेट जो आपका प्रोड्यूस हो रहा होता है बाय the sweat glands, ये वाटरी फ्लूइड होता है जिसमें अंदर आपको N A C L, small amount of urea, lactic acid देखने को मिलता है। तो ये भी आपका यहाँ पे मेन स्वेट का मेन क्या काम स्वेट का मेन क्या काम होता है, कूलिंग का, पर यहाँ पे ये सारी चीज़ें भी एक्सक्रीट हो रही होती हैं। सेबेशियस ग्लैंड जो होती हैं वो एलिमिनेट करती हैं certain substances like sterols, hydrocarbons, waxes through the sebum, ये भी यहाँ पे एक्सक्रीट हो रहा होता है। और ये जो सिक्रीशंस होती हैं ये आपका प्रोटेक्टिव ऑयली कवरिंग होती है फॉर the skin. तो सबका कुछ ना कुछ फंक्शन जरूर है, बट ये एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स भी आपके बॉडी से different different part. Last very very important topic disorders के बारे में बात करते हैं, disorders of the excretory system. सबसे अगर मैं बात करूं आपकी यूरीमिया की, तो यूरिया मतलब आपका यूरिया आपके ब्लड के अंदर आ गया। आपकी अगर अगर किडनी आपकी मेल फंक्शन करेगी तो आपको यूरिया देखने को मिलेगा ब्लड के अंदर, इस कंडीशन को यूरिया का नाम देता हूं। और इससे आपका किडनी फेलियर, ये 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 बहुत ज्यादा हार्मफुल होता है जो कि lead to the kidney failure. In such patients urea can be removed by the process of haemodialysis. हमने डायलिसिस सुना होगा, यहाँ पे इसके थ्रू ये यूरिया रिमूव करा जाता है, ठीक है। ब्लड पहले ड्रेन किया जाता है कन्वीनियंट आर्टरी से आपके एक पंप के through in into the dialysing unit after adding an anticoagulant like heparin का वहाँ पे यूज होता है। इसके इस यूनिट के अंदर आपको कॉइल सेलोफेन देखने को मिलती है tube surrounded by the fluid, dialysing fluid जिसे कहते हैं, having the same composition of the plasma, बिल्कुल सेम कॉम्पोजिशन होता है, एक्सेप्ट अगर मैं बात करूँ नाइट्रोजनस वेस्ट वहाँ पे नहीं होते। अब जो पोरस आपकी सेलोफेन मेम्ब्रेन होती है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट याद रखना, सेलोफेन मेम्ब्रेन जो आपकी पोरस, बहुत पोरस मेम्ब्रेन होती है ट्यूब की है, ये आप अलाउ करेगी पैसेज ऑफ the molecules को based on the concentration gradient के बेसिस पे यहाँ पे चीज यहाँ पे हो रही होगी। As a nitrogen waste are absent in the dialysing, यहाँ पे नाइट्रोजन जैसे कि पता है नाइट्रोजनस वेस्ट एब्सेंट होता है डायलाइजिंग फ्लूइड के अंदर, तो ये जो सब्सटेंसेज है freely move out thereby clearing the blood. तो ये इस तरीके से यहाँ पे यहाँ पे फिल्ट्रेशन का काम हो रहा होता है। जो क्लियर ब्लड होता है वापस पंप पंप बैक कर दिया जाता है through a vein after adding anti heparin. अब आपने पहले वहाँ पे आपने हिपैरिन डाला तो यहाँ पे आपको एंटी हिपैरिन डालना पड़ता है जब वापस आपको ब्लड बॉडी में भेजना है, ठीक है। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रोसेस होता है, बहुत अच्छा प्रोसेस है काफी ज्यादा। किडनी ट्रांसप्लांटेशन भी एक आपका एक अल्टीमेट आपका मेथड होता है, is the corrective of is the correction of the acute renal failure. Kidney failure अगर हो गई तो किडनी ट्रांसप्लांटेशन हमने सुना, आपने काफी जगह सुना किडनी ट्रांसप्लांट हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली क्लोज एक रिलेटिव हम को, को ढूंढते हैं जिस जिससे आप यहाँ पे किडनी ट्रांसप्लांट हो जाए, to minimise its chances of rejection by the immune system of the host. काफी ऐसा होता है कि ट्रांसप्लांटेशन के बाद आपका इम्यून सिस्टम उसको नहीं एक्सेप्ट कर पाता और रिजेक्ट कर देता है कोई किसी भी ऑर्गन, तो यहाँ पे ये हो रहा होता है। यहाँ पे renal calculi very very important, renal calculi है ना, ये कई बार आपसे पूछा भी जाता है। स्टोन और इनसॉल्युबल मास ऑफ क्रिस्टलाइट सॉल्ट जैसे ऑक्सलेट्स है ना, ऑक्सलेट्स एक्सेट्रा, ये आपके फॉर्म हो जाते हैं with in the kidney. Stone जैसे किडनी स्टोन जैसे बोलता हूँ, स्टोन इनसॉल्युबल मास होते हैं ऑफ ऑफ क्रिस्टलाइज सॉल्ट, जैसे ऑक्सलेट्स हो गए, सॉल्ट्स हैं आपके नाम, ठीक है। तो ये आपको किडनी के अंदर देखने को मिल रही होती है, इसको बोलते हो रीनल कैलिक्यूलाई। और एक और एक और आपको टर्म याद रखना है ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, जहाँ पे आपका आइटिस आ जाए, आइटिस, तो आइटिस मतलब होता है इन्फ्लेमेशन, तो आपका ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस है तो आपका ग्लोमेरुलर से रिलेटेड है, तो that is inflammation of the glomerular of the kidney, ठीक है। तो आइटिस मतलब इन्फ्लेमेशन। I hope कि तुम्हें चीज समझ में आ गई होगी। समरी मैं हमेशा तुम्हें कहता हूँ तुम्हें डेफिनेटली रीड करनी होती है और हमेशा आपकी समरी एक इंपॉर्टेंट एक रोल प्ले कर रही होती है आपके पूरे चैप्टर रिवीजन में। मेरी वीडियो से रिवाइज कराती है, बट समरी डेफिनेटली पढ़ा करो। तो गाइस I hope कि आपको डेफिनेटली वीडियो पसंद आई होगी, चैप्टर पसंद आएगा, पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में फॉलो कर ले, हमारे ऑफिशियल टेलीग्राम को जाकर सब्सक्राइब कर दे, वहीं पर नोटिफिकेशन आती है आपको अपनी वीडियो से रिलेटेड। और यहाँ पे अगर आपको बायो के टू टू थ्री पेजेस के शॉर्ट नोट्स आते हैं जिसमें नीट में ninety to ninety five percent question हमारे नोट से आता है, तो प्लीज आप जाके हमारे इंग्लिश वर्ल्ड ऐप डाउनलोड करें, लिंक पूरा डिस्क्रिप्शन में कैसे आप इन नोट्स को एक्सेस कर सकते हो। बहुत ही प्यारे नोट्स है, डेफिनेटली आपको फायदा होने वाले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, six day good bye bye bye.